हेलो, आज हम पढ़ेंगे Robo Mera Dost. विज्ञान के बढ़ते चरण नित्य प्रतिदिन हमें चमत्कृत करते रहते हैं। ऐसे ही एक नई खोज रोबोट है। विकसित और विकासशील देशों में उनकी ज़रूरत दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। बच्चे भी ऐसी ही कल्पना में जीते हैं। एक बच्चे की कल्पना का सुंदर रूप पढ़िए। अब ये चैप्टर जो है ये एक बच्चे की इमेजिनेशन के ऊपर है। अब हम हमेशा न्यूज़पेपर में पढ़ते रहते हैं, न्यूज़ में, टेलीविज़न में देखते रहते हैं कि साइंस में जो है वो डेली नए नए इन्वेंशंस होते जा रहे हैं जो कि किसी चमत्कार से कम नहीं है। तो ऐसी एक नया इन्वेंशन हुआ रोबोट। तो रोबोट के बारे में न्यूज़ में, न्यूज़पेपर्स में काफ़ी आता था। और जो भी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं और जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ पर ऐसा लगता है कि हर काम के लिए रोबोट होना चाहिए, घर का कोई भी काम है तो रोबोट करके दे। तो और बच्चे जो हैं वो हमेशा अपनी इमेजिनरी वर्ल्ड में जीते हैं। तो ऐसे ही एक बच्चे ने इमेजिन किया कि लाइफ कैसी होनी चाहिए, दूसरा देश होगा तो वहाँ पर कैसा होगा, रोबोट्स आ जाएंगे तो कैसा होगा। ये चैप्टर उसी के बारे में। मैं एक रोज़ रात में देर तक जागता रहा। जैसे ही सोने की तैयारी करने लगा, मैंने एक सुरीली सी मधुर धुन सुनी। मैंने खिड़की खोलकर बाहर झांका। मेरी ही तरह का एक लड़का मेरी ओर अपलक निहार रहा था। यही रोबो था। मेरे ऊपर तो उसके संगीत का जादू हो चुका था। मैं अपने को रोक न सका। क्षण भर में मैंने अपने आप को बगीचे में पाया। रोबो ने मुझसे कहा, आओ आज तुम्हें दूर देश की सैर कराएं। मैंने पूछा, किस देश की? तो एक दिन वो बच्चा जो है देर रात तक जागता रहा। फिर वो सोने की तैयारी कर रहा था तो उसने बहुत स्वीट सा म्यूज़िक सुना। तो उसको लगा ये म्यूज़िक कहाँ से आ रहा है। तो उसने खिड़की खोलकर बाहर देखा तो बाहर एक लड़का खड़ा था जो उसको देख रहा था। तो वही जो था वो रोबो था। फिर उसका म्यूज़िक जो था वो तो बहुत मेस्मराइजिंग था, उसका एकदम जादुई था। तो फिर वो अपने आप को रोक नहीं सका, उससे मिलने के लिए वो बगीचे में गया। फिर उसने, रोबो ने बोला बच्चे से कि चलो मैं तुम्हें अब दूसरे देश की सैर कराता हूँ। तो बच्चे ने पूछा, कौन से देश की सैर कराओगे? रोबो बोला, जिन ग्रह नक्षत्रों की बात तुम अपनी किताबों में पढ़ते हो। तो रोबो ने बोला कि जिन प्लैनेट्स के बारे में बारे में तुम अपनी बुक्स में पढ़ते हो ना, मैं ऐसे एक प्लैनेट पे तुमको लेके जाऊंगा।
मैं शायद उसे मना कर देता, पर रोबो की जादुई बातें और सैर सपाटे का आकर्षण मुझ पर ऐसा हावी हुआ कि मैं मना न कर सका। मुझे मेरे बगीचे में खड़े एक तश्तरी नुमा यान में रोबो ने बैठाया और देखते देखते मैं उड़ चला दूर, बहुत दूर। फिर अब वो सोच ही रहा था कि वो मना कर दे, पर फिर उसको एक तो उसकी रोबो की बातें बहुत अच्छी लग रही थी और एकदम जादुई लग रही थी, और फिर उसको ये भी लग रहा था कि अरे यार घूमने को मिलेगा, तो वो एकदम ऐसे अट्रैक्ट हो गया और फिर उसने ये सोचा कि ठीक है चलो मैं जाता हूँ। फिर वो रोबो जो है वो उसको गार्डन में जो एक प्लेट टाइप का एक जहाज़ था वो उसका यूएफओ, वहाँ पर वो लेके गया और वहाँ पर उसने उसको जहाज़ में बैठाया और फिर वो दूर दूर उड़ के चलने लगे। तभी उसका यान धरती जैसी किसी जगह पर रुका। मुझे अपने, उसने अपने यान से बाहर उतारा और गाइड की तरह पीछे पीछे आने को कहा। उसने मुझसे पूछा, कुछ खाओगे? फिर जब वो वहाँ पहुँच गए, वो धरती के जैसी जगह लगी उसको। फिर उसने, रोबो ने बोला कि चलो अब आप प्लेन से नीचे उतरो और फिर ना धीरे धीरे मेरे पीछे पीछे आओ। और फिर उससे पूछा कि क्या तुमको भूख लगी है, तुम कुछ खाओगे? थोड़ी देर में प्लेट में हरे हरे लड्डू हाजिर थे, खाने में भी मज़ेदार। मैंने पूछा, यह कौन सी चीज़ के बने हैं? रोबो हंसा मेरी नादानी पर। अरे यह हैं काई के लड्डू, शैवालों के लड्डू। दोस्तों, मैंने तो अपनी किताबों में पढ़ा था कि शैवाल भी खाई जाती है, धरती पर कहीं कहीं लोग खाते हैं, मगर आज तो शैवालों के व्यंजन मेरे सामने थे। पानी की जगह शैवालों का हरा हरा जूस था। मैंने उससे हाथ मिलाया, मगर यह क्या, मेरे उस प्यारे दोस्त का हाथ मेरी तरह मुलायम न था, वह तो लोहे सरीखा सख्त था। मैंने पूछा भी, क्या ये नकली हाथ है? फिर उसने बोला कि हाँ मुझे भूख लगी है। तो फिर थोड़ी देर में रोबो जो है वो प्लेट में ग्रीन कलर के लड्डू लेके आया। वो लड्डू खाने में बहुत ही मज़ेदार लगे, बहुत ही टेस्टी लगे। फिर उसने पूछा कि ये लड्डू कौन सी चीज़ पे बने? तो रोबो ने उसको बताया, अरे ये तो काई के लड्डू हैं। काई होती है ना जो ग्रीन ग्रीन होती है, और बारिश के टाइम पर पानी और धूप एक ही जगह पड़ते रहते तो वो ग्रीन ग्रीन वहाँ पे जम जाता है, जो अपन को बहुत गंदा गंदा सा लगता है। तो वो उस काई के लड्डू थे। तो उसको बहुत हैरानी हुई कि अरे काई के लड्डू। और उसने कभी किसी किताब में पढ़ा था कि धरती पे कुछ लोग हैं जो काई के लड्डू खाते हैं, उसको शैवाल भी बोलते हैं, शैवालों के लड्डू नहीं सॉरी शैवाल खाते हैं, काई खाते हैं, पर उसको उस कभी सोच के ऐसे अपील नहीं किया था। अब अभी तो उसके सामने ही था और वो इतने टेस्टी टेस्टी से सब डिशेस थी वो तो। और पानी की जगह पे उसने देखा कि काई काई ग्रीन कलर का जूस है, वो भी उसको बहुत अच्छा लगा। फिर उसने उससे रोबो से हाथ मिलाया तो उसको बहुत हैरानी हुई, क्योंकि रोबो का हाथ तो सॉफ्ट था ही नहीं, हमारा तो हाथ सॉफ्ट होता है, वो तो एकदम लोहे जैसा एकदम कड़क था, सख्त था, हार्ड था।
तो फिर उसने पूछा, अरे ये क्या तुम्हारा हाथ नकली है? रोबो ने मायूसी से कहा, हाथ ही नहीं दोस्त, पूरा का पूरा नकली हूँ। तब तक उसने अपने हाथों से अपना सीना खोल दिया, अंदर मशीनी पुर्जे ही पुर्जे। मुझे बड़ी हैरत हुई। फिर उसने रोबो ने बोला, वो, वो एकदम अपसेट हो गया। उसने बोला, अरे नहीं, सिर्फ हाथ नहीं, मैं तो पूरा का पूरा ही नकली हूँ। फिर उसने ऐसे चेस्ट पे जो उसके बटन्स वगैरह लगे हुए थे वो उसने खोल दिए, तो नीचे पूरा एकदम मशीनी पुर्जे ही पुर्जे थे, पूरे सब ऐसे मशीनरी लगी हुई थी। तो उसको देख के बहुत हैरत हुई, बहुत ही आश्चर्य हुआ। उसने ही बताया, हम हैं मशीनी मानव यानी रोबोट। प्यार से तुम मुझे रोबो भी कह सकते हो। मैं या मेरी तरह के रोबोट इन्हीं फैक्ट्रियों में बनाए जाते हैं। मेरी आत्मा यानी तमाम सूचनाएं इन पुर्जों में कोड के रूप में डाल दी जाती हैं और वैज्ञानिक गण हमसे मनचाहा काम लेते हैं। हम खेती करते हैं, बच्चों को पाठ सिखाते हैं, गणनाएं करते हैं, पूछो हम क्या नहीं करते, यहाँ तक कि जासूसी भी। फिर उसने बताया कि हम तो रोबोट हैं, मतलब जो मशीन, मशीनी मानव बोल सकते हो, हम तो सिर्फ एक मशीन है, हम रियल के इंसान नहीं हैं। और तुम मुझे प्यार से चाहो तो रोबो भी बोल सकते हो। और हमारी तरह के जितने भी रोबोट होते हैं ना, वो सब फैक्ट्रीज में बनाए जाते हैं और हमारी आत्मा नहीं होती है, हमारे अंदर इंफॉर्मेशन डाली जाती है कोड के फॉर्म में। और जो साइंटिस्ट होते हैं वो जो चाहे हमसे काम करा सकते हैं, उनको जैसा काम कराना होता है वो वैसा कोड डाल देते हैं। हम चाहें तो खेती भी कर सकते हैं, हम बच्चों को पढ़ा भी सकते हैं, हम कैलकुलेशंस भी कर सकते हैं, हम इन्वेस्टिगेशन भी कर सकते हैं, हम सारे के सारे काम कर सकते हैं जो भी चाहो, बस आप सिर्फ कोड वैसा डाल दो। तुम्हारी धरती पर मुझे जासूसी के लिए ही भेजा गया था। रोबो ने अपना सारा भेद खोल दिया। तब तक उसके और साथी वहां आ चुके थे। उन सभी से उसने मेरा परिचय कराया। इनसे मिलो, यह है पृथ्वी के वासी ओम शर्मन और ये हैं मिनिएचर ग्रह के मशीनी मानव यानी रोबोट। फिर उसने बताया कि धरती पे तो उसको इन्वेस्टिगेशन के लिए भेजा गया था, जासूसी करने के लिए भेजा गया था। फिर रोबो ने अपनी सारी बातें उसको बता दी, अपने सारे सीक्रेट्स बता दिए। फिर तभी उसके और साथी वहाँ पे आ गए, वो भी रोबोट्स ही थे। फिर उनके साथ इंट्रोडक्शन कराया कि ये देखो, ये पृथ्वी पे रहता है, इसका नाम ओम शर्मन है और ये मिनिएचर प्लेनेट पे रहते हैं, ये मेरी तरह मशीनी मानव हैं, मतलब ये भी रोबोट हैं। और इनके नाम मैंने टोका।
हाँ हाँ नाम नाम नहीं, इन्हें नंबर दिए जाते हैं, जैसे कि मेरा number R two one zero है। तो फिर उसने पूछा कि अच्छा इनके नाम क्या हैं? तो उसने बताया कि अरे नहीं, हम तो मशीनी मानव हैं, हमारे नाम नहीं होते, हमें तो सिर्फ एक नंबर दिया जाता है, जैसे मेरा नंबर है आर टू वन ज़ीरो। फिर वह हमें एक कक्ष में ले गया। वहाँ बच्चों को एक रोबोट ही पढ़ा रहा था। मेरे दोस्त रोबो ने मेरी उनसे मुलाकात कराई। वे मेरी बात समझ नहीं सकते थे और न ही मैं उनकी। रोबो ने दुभाषिए का काम किया और बातें होने लगी। बातें हो ही रही थी कि एकाएक टीचर रोबोट लड़खड़ा कर गिर पड़ा। फिर मेरे दोस्त रोबो ने क्लास की छुट्टी कर दी और हमें लेकर अपनी वर्कशॉप में जा पहुंचा। फिर रोबो उसको एक रूम में लेके गया। वहाँ पर बहुत सारे बच्चों को एक रोबोट टीचर पढ़ा रहा था। फिर उसके साथ इंट्रोडक्शन कराया। अब वो आपस में बात तो कर नहीं सकते थे क्योंकि ओम को उनकी भाषा नहीं आती थी और दूसरे बच्चों को ओम की भाषा नहीं आती थी क्योंकि वो अलग अलग प्लेनेट्स के थे। तो फिर रोबो ने ही ट्रांसलेटर का काम किया और फिर वो ओम की बातें ट्रांसलेट करके बच्चों को बताता, बच्चों की बातें ट्रांसलेट करके ओम को बताता। तो इस तरह से फिर उनकी बातें होने लगी। फिर अचानक से जो वो टीचर रोबोट था एकदम से गिर गया। तो फिर जो रोबो था उसने क्लास की छुट्टी कर दी सब बच्चों की और फिर वो टीचर रोबोट को लेकर अपनी वर्कशॉप में लेके गया।